Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज मैं घर में पड़ी बेकार सीढ़ियों से कुछ जुगाड़ लेकर आई हूं जो कि आपके पैसे की तो बचत करेंगे, साथ साथ आपके किचन और घर को भी ऑर्गेनाइज करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। चलिए देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और देख लेते हैं अपने पहले जुगाड़ को। उसके लिए आप कोई भी रखी हुई इस तरीके की बेकार सीढ़ी ले लें। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है नाइफ गरम, और नाइफ की मदद से अब हम इसके अंदर एक बना लेंगे होल। इस तरीके से दोस्तों मैंने एक छेद कर ली है। इस तरीके से आप सारे की सारी सीढ़ी में हमने इस तरीके से ही निशान बना लेने। ये देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने इस सीढ़ी के सारी तरफ इस तरीके से होल कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है एक पाइप। आप कोई भी पाइप का टुकड़ा ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो दूसरी सीढ़ी हमने ली है उसके अंदर जो है हमें इस पाइप के टुकड़े को इस तरीके से चिपका देना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसको ग्लू के साथ चिपका दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेनी है एक बोतल कैप, और बोतल कैप को भी हम इसके साथ अच्छी तरीके से चिपका देंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने बोतल कैप को भी इसके साथ चिपका दिया है। अब हमने ये जो सीढ़ी बनाई है इसको हमने इस बोतल कैप के ऊपर भी किसी ग्लू की मदद से चिपका देना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस सीढ़ी को ग्लू की मदद से इसके ऊपर चिपका दिया है। ये देखिए दोस्तों, हमारा कितना सुंदर सा एक छोटा सा ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार हो गया है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, हमारे घर में ढेर सारे चम्मच और फोक होते हैं जिनको ऑर्गेनाइज करने के लिए हम मार्केट से स्पून स्टैंड खरीद के लेकर आते हैं। तो हमने ये घर में पड़ी हुई बेकार सीढ़ी से स्पून स्टैंड बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसके अंदर अपने जितने भी स्पून्स हैं उसको लगा लेंगे। मैं आपको लगाकर भी दिखाती हूँ। आप इसके अंदर स्पून, फोक अपना कोई भी लगाकर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, इसके अंदर मैंने अपने सारे फोक और चम्मच को रख लिया है। ये हमारा सुंदर सा एक स्पून स्टैंड बनकर तैयार हो गया है जो कि हमने घर पे रखी हुई बेकार सीढ़ी से तैयार कर लिया है। ऐसे इस तरीके से आप अपने दोस्तों घर पे रखे हुए बेकार सामान का यूज करके अपने गृहस्थी का ढेर सारा पैसा बचा सकते हैं।
चलिए दोस्तों, देख लेते हैं अब सीडी का दूसरा जुगाड़। इसके लिए फिर से मैंने एक सीडी ले ली है। अब हम क्या करेंगे, किसी भी गरम रॉड की मदद से हम इसके अंदर छोटे छोटे सारी तरफ में होल बना लेंगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैंने सीडी में छोटे छोटे होल सारे कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेनी है इस तरीके की एक कैप और अब हम क्या करेंगे, किसी ग्लू की मदद से इस कैप को हमने इसके ऊपर चिपका देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको इसके ऊपर चिपका दिया। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, इसका यूज़ हम दोस्तों दो तरीके से करेंगे। कई बार जब हम सिंक में अपने बर्तन को वॉश करते हैं तो छोटा मोटा जो भी हमारा कचरा है वो हमारे सिंक की जाली में फंस जाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसको अपनी सिंक की जाली के ऊपर इस तरीके से लगा देंगे तो उससे क्या होगा कि हमारा जो है सारा कचरा जो है इसके ऊपर आ जाएगा और इसके होल के थ्रू पानी जो है ड्रेन हो जाएगा, जिसके कारण हमारी जो सिंक की नाली है वो कभी भी ब्लॉक नहीं होगी। और दूसरा इस्तेमाल कैसे करना है इसका, कई बार दोस्तों हमारे घर में इस तरीके के छोटे छोटे बाउल्स होते हैं जिनका कोई भी ऊपर से लिड नहीं होता। जब हम इसके अंदर कोई चीज़ स्टोर करके रखते हैं तो उसको ढकने के लिए भी हमें लिड की जरूरत होती है। तो इस तरीके के बाउल को ढकने के लिए भी आप इस तरीके की लिड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एज ए लिड भी हमारा बहुत ही अच्छा ऑप्शन बनकर तैयार हो जाता है। चलिए फ्रेंड, बढ़ते हैं अगले DIY की तरफ। कुछ सीढ़ियाँ हमारे पास दोस्तों इस तरीके से टूटी फूटी होती हैं जिसको कि हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो ये टूटी फूटी सीढ़ी से भी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइजर बनाना सिखाने वाली हूँ। उसके लिए हमें क्या करना है कि ये जो हमारा टूटा हुआ पार्ट है इसको हमने इस तरीके से हाफ में कट कर देना है। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने दो सीढ़ी के पीस जो है कट कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है कोई भी कार्डबोर्ड का इस तरीके से पीस। अब हम क्या करेंगे, कार्डबोर्ड को हमने इसके सीढ़ी के हिसाब से हमें इस तरीके से बराबर में कट कर लेना है। अब दोस्तों इस तरीके से मैंने नाप के इतना कार्डबोर्ड का छोटा सा पीस कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें किसी ग्लू की मदद से इसको इसके ऊपर इस तरीके से दोनों साइड पे चिपका देना है। दोस्तों इसको मैं आपको इसी तरीके से ही करके दिखा रही हूँ। अगर आप इसको थोड़ा सा ब्यूटीफुल करना चाहते हैं तो आप इसको किसी भी पेपर से या कपड़े से भी डेकोरेट कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपके साथ एक आइडिया शेयर कर रही हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने वो दोनों सीडी को जो है कार्डबोर्ड के ऊपर अच्छी तरीके से चिपका लिया है। ये अब हमारा एक छोटा सा टिश्यू पेपर होल्डर बनकर तैयार हो गया है। इसके ऊपर मैंने छोटा सा फ्लावर से इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। I hope आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर इनमें से कोई भी टिप आपको हेल्पफुल लगी है तो दोस्तों इसको लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और मेंबर्स में शेयर कीजिएगा। और आप मेरे से जुड़े रहना चाहते हैं और इसी तरीके की यूज़फुल वीडियोस और भी देखना चाहते हैं तो बेल आइकन के साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.